Hello everyone, welcome you all once again at Lokesh sir unlimited study zone. तो आज की जो ट्रिक हम लेकर के आए हैं वो हम क्या लेकर के आए हैं, कोफिशिएंट ऑफ एक्स की पावर m। मतलब यहाँ पे x की पावर में m कोई भी टर्म आपको मिल रहा है पावर m का, तो उसका कोफिशिएंट आप कैसे निकालेंगे। ओके, और एक चीज़ अब मैं यहाँ पे और कहूँगा कि कांस्टेंट टर्म जो होता है वो भी यहीं से आ जाएगा। ओके, इसी ट्रिक से आ जाएगा। तो आइए, बड़ी ज़बरदस्त ट्रिक है, आपका बहुत टाइम बचाएगी। देखते हैं इस ट्रिक को क्या कहती है ट्रिक। देखिए क्वेश्चन में आपके सामने रहेगा इस तरीके का फॉर्मेट कि ए एक्स की power alpha plus B x की पावर बीटा की होल पावर एन है। ओके, इसको एक्स की पावर बीटा कर लीजिए, ये एक्स की पावर बीटा है की होल पावर एन है। मैं आपसे पूछा गया x की पावर m, ओके, x की पावर m का टर्म बताना है कि x की पावर m का टर्म क्या होगा। टर्म आप तब बता पाएंगे जब आपको r मिलेगा, क्योंकि r जो भी होता है, r के लिए जो टर्म आता है वो कितना होता है, टी आर प्लस वन, ठीक है ना। तो चलिए इसको कैसे सॉल्व करते हैं। देखिए यहाँ पर पहचान लीजिए, जो पहले x आ रहा है ऊपर न्यूमरेटर में उसकी पावर है अल्फा, जो डिनोमिनेटर में आ रहा है उसकी पावर है बीटा, और टोटल पावर है n, और जो पूछा गया है वो आपसे उसकी पावर है m। तो आंसर नोट करिए, r is equals to होता है, r is equals to n alpha, n alpha minus m upon alpha plus beta. ये फॉर्मूला नोट कर लीजिए, n alpha minus m upon alpha plus beta, n alpha minus m upon alpha plus beta. Okay, n क्या है, टोटल पावर है, n मतलब यहाँ पे जो टोटल पावर है, ओके n रख दीजिएगा, n मतलब टोटल पावर। ओके, जो टोटल पावर आपको दी गई है उसकी वैल्यू क्या है, n है। अल्फा क्या दी है, जो ऊपर पहला जो x है उसकी पावर आपकी अल्फा है। ओके, बीटा कौन सा है, जो नीचे वाला है उसकी पावर आपकी बीटा है। ओके, और m क्या है, जिस पावर को आपको चाहिए है वो m है आपका, ठीक है। इसी क्वेश्चन में आएगा कि कांस्टेंट टर्म निकालना है। ओके, कांस्टेंट टर्म क्या होगा, तो आपको पता होगा कांस्टेंट टर्म में x की पावर कितनी होती है, जीरो। तो इस वक्त आप m की वैल्यू क्या पुट कर देंगे, जीरो पुट कर देंगे, तो भी आपका आंसर आ जाएगा। तो है एक बहुत ज़बरदस्त ट्रिक। आइए करते हैं इस पर एक क्वेश्चन। ओके, तो ये क्लियर हो जाएगा आपको। चलिए देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है। क्वेश्चन कह रहा है आपके सामने कि three upon two x square, three upon two x square minus one upon three x, one upon three x की होल पावर नाइन में, ओके, होल पावर नाइन के प्रसार में, ओके, इसकी एक्सपेंशन में, के एक्सपेंशन में, प्रसार में आपको बताना है कांस्टेंट टर्म क्या होगा। कांस्टेंट टर्म को हिंदी में बोलते हैं अचर पद। So what is the constant term, okay, constant term आपको बताना है कि क्या होगा, है ना। इसकी एक्सपेंशन में आपको कांस्टेंट टर्म बताना है। तो मैं आपको बता दूं, इसकी शॉर्ट ट्रिक आप नोट कर लीजिए। इसकी शॉर्ट ट्रिक आपको मैं फिर से याद दिलाता हूं कि short trick is equals to होती है n alpha, Okay, n alpha minus m upon alpha plus beta, so simple. तो यहाँ पर देखिए आर की वैल्यू निकालने के लिए आप क्या करेंगे, एन की जगह कितना है, नाइन है, अल्फा कितना है, पावर टू है, ओके, बीटा देखिए कहाँ पे है, बीटा एक्स की पावर वन है, एम कितना चाहिए, एक्सपोनेंशियल सॉरी एक्सपेंशन में अचर पद, अचर पद मतलब कितना होता है आपको x की पावर ज़ीरो है, मतलब यहाँ m की वैल्यू कितनी पुट करनी है आपको, ज़ीरो पुट करनी है अपॉन अल्फा प्लस बीटा, तो अल्फा भी मैंने बता दिया आपको टू है और बीटा कितना है, वन है। Okay, so r equal to eighteen और टू प्लस थ्री कितना हो गया, six, so r equals to हो गया कितना आपके पास में, है ना, r equals to eighteen divide by three है यहाँ पे, सॉरी गलती से सिक्स लिख दिया मैंने, ओ भाई हाँ देखिए यहाँ पे थ्री आएगा तो सॉल्व करने के बाद r की वैल्यू कितनी आएगी, सिक्स आएगी, मतलब r की वैल्यू सिक्स पर आपको अचर पद मिलेगा, ओके, कांस्टेंट टर्म आपको मिलेगा। अब आपको यदि कांस्टेंट टर्म की वैल्यू निकालनी है तो आप इसका कोफिशिएंट बड़े आराम से निकाल सकते हैं, तो T six plus one that is equals to, है ना, इसका जो टर्म आएगा वो फ्री आएगा, तो T six plus one equal to कितना हो जाएगा, N C six, N C six, T six plus one equal to N C six. देखिए पहला क्वेश्चन कितना जनरेट होगा, थ्री बाई टू की whole power nine minus six यानी कि थ्री थ्री, ओके, और दूसरा टर्म क्या जनरेट होगा, माइनस वन अपॉन थ्री की होल पावर सिक्स जनरेट हो जाएगा, ओके। इसको सॉल्व कर दीजिए तो नाइन सी सिक्स मतलब nine into eight into seven और है ना, नाइन सी सिक्स को मैं सबसे पहले नाइन सी थ्री लिख दूँ, नहीं आप कंफ्यूज हो जाएंगे। Nine C six equal to nine C three property का यूज़ करके, और थ्री की पावर थ्री, हम्म, तो थ्री की पावर थ्री और अपॉन में कितना टू की पावर थ्री और माइनस वन की पावर तो सिक्स तो प्लस ही हो जाएगा, तो ऊपर वन की पावर सिक्स और नीचे कितना हो जाएगा थ्री की power six. Nine C three को सॉल्व कर लीजिए, nine into eight into seven और यहाँ पे कितना आएगा three into two into one, ठीक है ना, और इसको आप लिख देंगे कितना, थ्री की पावर थ्री से ये कैंसिल हो जाएगा, थ्री की पावर थ्री ही बचेगा, ओके, तो ऊपर तो वन ही आ गया है, ठीक है ना, और नीचे थ्री की पावर थ्री इंटू कितना हो गया, एट हो गया, थ्री की पावर थ्री इंटू कितना हो गया यहाँ पे एट हो गया। सो थ्री की पावर थ्री को मैं कितना लिख सकता हूँ, ट्वेंटी सेवन इंटू कितना लिख दिया मैंने इसको, टू की पावर थ्री को मैंने कितना लिख दिया, एट लिख दिया है, ठीक है ना। तो आप इसको सॉल्व कर लीजिए, अब आपका आंसर आ जाएगा। चलो मैं ही सॉल्व कर देता हूँ, यहाँ मैंने इसको इससे काट दिया और ये, ये तो कट गया, खैर डन डन डन, और थ्री से तीन बार कट गया ये और तीन से नौ बार कट गया ये, तो आंसर कितना आ गया सेवन बाई एटीन इसका करेक्ट आंसर होगा। तो ट्रिक मेनली ये याद कर लीजिए कि आर जो आएगा, ओके, आर की जो वैल्यू होगी एक्स की किसी भी पावर के लिए n alpha minus m upon alpha plus beta, n alpha minus m upon alpha plus beta एक बहुत ही ज़बरदस्त ट्रिक है, n alpha minus m upon alpha plus beta, done.